येस पीपल चलिए आ रहा हूँ अब शुरू करते हैं एक दम बहतरीन तरीके से आज ये बहुत ही जबरदस कंसेप्ट से शुरू करेंगे हम होता क्या था एक दम ध्यान से स्टोरी चल रही है होता क्या था यहाँ पर आ जाएंगे सब लोग तो अच्छा लगएगा मुझे बहुत हमारी कंपनी में तीन कैटिगरी अफ पीपल थे ये तीन लोग हमारी कंपनी में थे देखो एकदम ध्यान से यहाँ पर हो ये है आपकी कंपनी इसका नाम दिया है मैंने गुड लाक लिमिटेड गुड लाक लिमिटेड नाम से आपकी कंपनी है इस कंपनी ने जब डिर को स्टार्ट किया बिसनेस थीन लोगों से पैसा लिया थीन टाइप के लोगों से पैसा लिया सबसे पहले हमारे इकविटी शेरहोल्डर एक्डम हमारी कंपनी में सब शाद मिल्द published इनी के पास हमारी company की decision making भी है actually right किसके हाथ में है equity shareholder, company के decision, voting power, equity shareholder फिर आए एक हमारी company के मैं debenture holders की बात कर रहा हूँ भी फिलाल debenture holders, debenture holder मतलब वो लोग जिनको हमारी company से कोई भी फर्क नहीं पड़ता इन लोगों को हमारी company से कोई भी फर्क नहीं पड़ता ये है debenture holder, इन्होंने अपना पैसा दिया है, इन्होंने simply हमारी company को दिया है धो कैसे लिए धो उधार इन्होंने हमारी company को क्या दिया है, उधार सिर्फ उधार इनको कोई फरक नहीं पड़ता कंपनी की ग्रोध से इनको सिर्फ किस चीज से मतलब है अपने इंट्रेस्स से तो इनको तो इनका इंट्रेस्ट वैसे वे मिलना ने in case of profit or loss इन्होंने कंपनी को क्या दिया है उधार इनको कंपनी से कोई फरक नहीं पड़ता कोई प्यार मौबद नहीं है इन्होंने कंपनी को दिया है उधार और उसके बदले में ये कंपनी से लेते हैं ब्याच इंट्रेस्ट कोई प्यार मौबद नहीं आपकी कंपनी ग्रो करे नहीं करे हमें कोई फरक नहीं पड़ता है हमें सिर्फ हमारा interest चाहिए वो तो आपका loss होगा तो भी हम लेके रहेंगे तो भी हम लेके ही रहेंगे तो एक हो गया equity shareholder गया एक हो गया debenture हो गया equity shareholder जो है न उसको कभी अगर profit नहीं हुआ और डिवरेंट नहीं दिया तो कोई वो बुरा नहीं मानता क्यूं अरे company का बस आप growth करो अगर company की growth हुई तो कल को फाइदा तो किसको ही होना है equity shareholder को होना है न अगर company की growth हुई तो at the end of the day who's going to be at the win equity shareholder न तो equity shareholder long term look out से सोचते हैं कि at the end of the day फाइदा तो हमारा ही है at the end of the day फाइदा तो हमारा ही है तो इनको कोई short term profit profit of it से प्यार नहीं है अब आई तीसरी category that is preference shareholder अब यहानो थोड़ा सा confusion का तकलीफ है अब मेरी बात को ध्यान समझेगे थोड़ी सी तकलीफ है क्यों तकलीफ की बात इसलिए है preference shareholder को समझ नहीं आ रहा कि वो owner जैसी बात करे या फिर वो किस तरह से बात करे ध्यान से समझेगे debenture holder है न उसके हाथ में कुछ है समझ में आ रहा है क्या है katora katora क्यों उसको फरक नहीं पड़ता आपको जो करना है करो मुझे बस मेरे katora में क्या दे देना interest दे देना debenture holder doesn't give a damn कि आपकी company में क्या चल रहा है voting right, voting right तो उसको मिलता ही नहीं है अरे उसको तो shareholder meeting पे भी नहीं मुलाते हैं हम हमारे decision ले लेते हैं लेकिन उनको सिर्फ उनके katora में क्या दे दिया जाता है interest और उनको उसी से मतलब है आपकी company का growth हो रहा है नहीं हो रहा है company का हिसाब financial statement कुछ नहीं चीए उनको उनको क्या चीए सिर्फ मात्र केवल interest और वही equity shareholder है उनको profit से इतना प्यार नहीं है profit हुआ तो अरे कभी कभी तो कुछ companies पता है क्या करती है बहुत सारा profit होता है फिर भी dividend declare नहीं करती है बहुत सारा profit होता है फिर भी dividend declare नहीं करती है सर क्यों ऐसा क्यों फिर equity shareholder लड़ते नहीं है क्या अरे नहीं लड़ते हैं उनको कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि अगर company ने profit किया है उस profit से अगर dividend नहीं भी declare किया तो इसका मतलब profit company यूज कर रही है तो company यूज करेगी, company grow करेगी एड़ियन तो हमारा ही पैसा है, हमारी तो share की value बढ़ेगी तो अगर company कभी dividend pay नहीं भी करती है तो भी equity shareholder को problem नहीं क्यों अरे company के share की price भढ़ती रहती न धीर धीर तो अगर मैंने share लिया था 100 उर्पे में और वो share आज हो गया 300 उर्पे का तो मेरा तो profit वैसी भी हो गया न dividend मिले नहीं मिले, तो equity shareholder को dividend से कोई प्यार नहीं तो उनको कोई कटोरी लेके बैठे नहीं dividend दिया तो ठीक, नी दिया तो भी ठीक, company तो हमारी ही है जिस दिन company बंद करेंगे पूरा पैसा तो हमी समेट के लेके जाएंगे न आपने अगर अपने पास भी रखके रखा, तो at the end तो सारा पैसा equity shareholder ही लेके जाएंगे तो equity shareholder को कोई फरक नहीं पड़ता आपकी company के अंदर dividend पे हो रहा है या नहीं हो रहा है उनको तो चाहिए कि जादा जादा profit हो बस ठीक है और एक दूसरे हो गए, debenture holder उनको कोई तकलीव नहीं है, उनको कैसा है बाई, सिर्फ मेरा देदो interest, are you understanding कैसा picture चल रहा है, तो sir debenture holder की picture भी clear हुई, equity shareholder की picture भी clear हुई, equity shareholder gets voting right, the stick denotes what, power, voting right, equity shareholder gets voting right, but equity shareholder doesn't care much about dividend, मिला तो भी ठीक है नहीं, तो कोई फरक नहीं पड़ता मैं इधर देखता हूँ, मुझे दिखता है debenture holder, मैं इसकी तरह कटोरा लेके खड़ा हो जाओ, या फिर मुझे इधर देखता है equity shareholder, with the dignity, with the respect, मैं इसकी तरह खड़ा रहा हूँ, मैं company की growth की कोशिश करूँ, preference shareholder को समझ ही नहीं आता है, मैं क्या करूँ, preference shareholder is confused, के should preference shareholder think about try for growth of the company or not, you tell me, yes or no, yes sir confusing है sir, क्यों, higher growth के लिए फायदा करे परे पर समझो, company को profit हुआ, company को profit हुआ, preference dividend मिल गया, company को बहुत profit हुआ, फिर भी preference dividend ही मिलेगा न, company को बहुत बहुत profit हुआ, अरे फिर भी मिलेगा तो क्या, preference dividend ही मिलेगा न, are you understanding, तो preference shareholder को भी एक point के बाद तो अरे नहीं पढ़ता है न, company को कितना profit हुआ, आपको समझ रहे है मेरी बात या नहीं, एकदम, profit, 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 year 1, profit, year 2, profit, year 3, profit year 1 में, हमारी company का, बहुती, बे इंतहा profit हुआ है, एकदम, year 1 में, हमारा profit हुआ है, 25,000 रुपेका, year 2 में हमारा profit हुआ है 2,50,000 रुपए का और year 3 में हमारा profit हुआ है 25,000,000 रुपए का एकदम आ रहा हम से I'm so predictable यार चलो तो ये चीज़ चल रहा है 25,000, 2,50,000, 25,000,000 रुपए हमारी company के balance sheet कुछ ऐसी दिख रही है एकदम equity share capital सबसे वहला हमें दिख रहे है 5,000,000 रुपए के preference share capital भी है 5,000,000 रुपए के 12% preference share capital 5,000,000 रुपए के next आपको दिख रहे है debentures 5,000,000 रुपए के 10% debentures समझ मैं रहा है balance sheet कैसी है एकदम ध्यान से सब लोग straight बैठेंगे एकदम आराम से यहाँ पर हम लोग बात कर रहे है equity share capital 5,000,000 रुपीज की है preference share capital 5,000,000 रुपीज की है debentures 5,000,000 रुपीज के debentures कैसे है 10% debentures से preference share capital कैसी है 12% preference share capital ठीक है sir तीनो case में calculate करना है कितना पैसा देना है सबसे पहले क्या पे करूँ debenture सबसे पहले outsider का payment होता है तो debenture का interest payment होगा debenture का interest कितना है 10% of 5,000,000 मैं वापिस कह रहा हूँ मैं फोड़ देगा अगर किसी ने कभी ये percentage profit पे लगाया तो कोई भी percentage profit पे नहीं लगता है percentage हमेशा लगेगा capital पे ये जो percentage है ये हमेशा लगेगा capital पे समझ मैं आ रहा है clear तो सबसे पहले debenture का percentage है 10% 10% of what 5,000,000 तो debenture को interest कितना देना है 50,000 एकदम ध्यान से देखेंगे 50,000 का interest देना है अरे बट फर्स चेरे में तो profit ही कितना हुआ है 25,000 कैसे देंगे देना छोड़ देगा नहीं देगा देना पड़ेगा debenture holder यहाँ पे कटोरा लेके खड़ा है उसको फर्क नहीं पड़ता profit हुआ है loss हुआ साब उसको उसका interest चाहिए तो भले आपका 25,000 का profit हुआ है आपको debenture interest देना होगा 50,000 का and this will end up your company having a net loss of 25,000 your company's financial statement will show a net loss of 25,000 चलो ठीक है उसका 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 प्रेफरेंस देंगे क्या loss प्रेफरेंस देंगे क्या यह 12% 5,000,000 का यह जो भी calculate होगा यह देना है क्या नहीं देना है क्यों डिविदेंड प्रेफरेंस दिविदेंड नहीं दिया, कुछ भी नहीं देना है तो हमारी company का net loss हो गया 25,000 इ equity shareholder को गई dividend मिलेगा क्या mandatory तो नहीं है, कुछ dividend नहीं मिलेगा कैसे loss में company, चलो बात खतम हो गई मतलब जब आपकी company का loss हो रहा था आपके साथ क्या divention holders खड़े रहे, नई वो अपना पैसा लेके चले गए, आपकी company को और loss में लेके चले गए, लेकिन preference shareholder आपके साथ खड़े रहे, कि कोई बात नहीं साब, profit नहीं हो आए ना, हमें पैसा मत दो, profit नहीं हो आए ना, तो हमें भी मत दो चलेगा, preference shareholder आपकी company को अगले साल profit हुआ, धाई लाख रुपय का, सबसे वहले interest कितना पै करेंगे, debentures का 10%, same 50,000 ही हो रहे हैं, ठीक है साब, 50,000 का हमने pay कर दिया, हमारा profit कितना बजग गया, 2 लाख रुपय का profit बजग गया, अब preference shareholder को को क्या देना है, 12% का preference dividend, कितना dividend देना है, preference shareholder का बता हूँ, 60,000, 60,000 कहां से आया, ये 12% of 5,00,000, ये अपन ने इनको दे दिया, 60,000 का dividend, 1,40,000, ये 1,40,000 किसका गया, equity shareholder का, सब लोग खुश है, तीनों खुश है, debenture holder भी खुश, preference shareholder भी हमारे साथ, इस बार profit हुआ, उसको पैसा मिला, और equity shareholder भी खुश, उनको भी पैसा मिला, तीनों खुश है, एकदम ध्यान से, एकदम ध्यान से, first case के अंदर, debenture holder खुश था, preference shareholder खुश नहीं था, equity shareholder खुश, नहीं था, second case में अब तीनों खुश है ना, क्योंकि तीनों को पैसा मिला है, अब third case, third year में हमारा profit कितना हो गया, 25 lakh rupees, सबसे ले, debenture को interest कितना देंगे, sir, 50,000, हमारा profit आ गया, 24 lakh, 24 lakh, 50,000, 24 lakh 50,000 का हमारा profit आ गया, अब यारों हमें दिना है, preference dividend, equity shareholder को कितना मिल गया, 23 lakh 90,000, sir, एकदम ध्यान से मेरी बात को सुना, यह पूरा equity shareholder को मिल गया, 23 lakh 90,000, year one में, debenture holders जो थे न, वो खुश थे, अब बात करों, debenture holder की, वो तो year one में खुश थे, year two में भी खुश थे, year three में भी खुश थे, उनको क्या फरक पड़ता है, उनको तो उनका मिली रहना है, जो fix है, तो उनको कोई फरक नी पड़ता, preference shareholder, equity shareholder, equity shareholder, year one में दुखी थे, equity shareholder, year two में खुश हुए, और equity shareholder, year three में तो पागली हो गए न, इतना जो patience उन्होंने रखा शुरू से, कि भाई कोई बात ने, loss निये, रुकेंगे, रुकेंगे, उसका reward मिल रहा है न, जियो कंपनी के अंदर shareholder गया, ऐसा ही होगा न, year one में रुके, loss न, अरे यार, loss हुआ, year two में अरे यार, अरे यारोडर्स को फरक ही नहीं पड़ता, first year में भी वो interest लेके ही गाए, जब company loss में थी, second year में भी interest, third year में भी interest, तो उनको तो कोई फरक नहीं पड़ा, बात है, preference shoulder की सोच के जवाब देना, year one में वो क्या थे, दुखी थे न, of course नहीं मिला, year two में वो खुश हुए, कि हाँ हम कोई मिला, equity कोई मिला, year three में वो खुश होंगे क्या, वो actually खुश नहीं होंगे, क्यों नहीं होंगे, यार देखो यार, हम जिन equity shareholder का साथ देते आए, loss के time पे, debenture order तो अपना पैसा लेके गए थे, हमने पैसा मांगा क्या, नहीं मांगा, equity shareholder को भी नहीं मिला, हम को भी नहीं मिला, हम उनके साथ में खड़े रहे, कोई बात नहीं हम तुमारे साथ है, second year में जब थोड़ा सा profit हुआ, तो हमने थोड़ा रखा, equity shareholder नहीं थोड़ा रखा, ये भी ठीक था, यार year 3 में जब तुमको इतना सारा profit हुआ, equity shareholder तुम तो हमको भूली गए, तुम हमको चुपचाप से हमारा पैसा देकर, सारा पैसा, खुद लेके चले गए, ये कोई बराबरी है क्या, 60,000 हमको दिया, और खुद ने कितना रख लिया, 23,90,000, इससे तो better होता, कि हम लोग क्या बन जाते, debenture holders ही बन जाते न, कि भाई ठीक है, हमें फिर company से कोई फरक ही नहीं पड़ता, आपकी company profit या loss, हम हमारा पैसा लेके जाएंगे, don't you feel, with this culture coming up, preference shareholders will always be demotivated, कि यार ये क्या फादा हुआ है, और company के लॉस के बुरे वक्त में, तो हम आपके साथ में रहते हैं, और जब आपको बॉत सारा profit होता है, हम को चुपचाप जो हमारा बारा टका देके, आप चले जाते हो, so this was very demotivating for preference shareholders, and that is why preference shareholders are not popular also in India, preference shareholders इंडिया में popular ही नहीं है, सिर्व equity shareholders, debentures सब साथ popular, क्यों, अरे क्यों issue करेगा, क्यों मैं मैं क्यो preference shareholders करी देगा, या तो मैं debenture होके भिकारी बन जाएगा, कि मुझे interest दे या फिर मैं equity shareholders करे रिस्क लेगा ना, फिर मैं profit का भी मजे लेगा, are you understanding? So that is how it is, and hence there was a need, के preference shareholders को दो होगा था हम बग अप करें, कि नहीं आपके लिए भी कुछ है, आपके लिए भी कुछ है, और वहाँ पर डेवलप किया गया एक नया concept, आपको position समझ रही है, क्या हो रही है, किसी को जो अभी तक screen पर लेखा, उसमें को तकलीफ है, एकदम clear है, और यहाँ पर एक नया concept आया, पूरी class का focus यहाँ पर, the concept which I am discussing with you is, participating, preference, shares, एकदम ध्यान से, the concept which I am discussing with you is, participating preference share, Sir, what do you mean by participating preference shares, इनके terms को छिस तरह से होते हैं, ध्यान से, participating preference shares के, मैं example ले रहाँ, term कैसे होते हैं, there is a participating preference share, this is a, participating preference share, तो एक participating preference share पर लिखा होता है, एकदम ध्यान से, सबसे बदे तो उसकी face value लिखी होगी, हर एक share पर उसकी face value लिखी होती है इसकी face value है मान लीजिए 100 फिर यह preference share है तो इसका fixed rate of dividend भी लिखा होगा ठीक है इसका fixed rate of dividend है इसका preference dividend rate है मान लीजिए 12% अब मान थ्यान से समझना इसे कहा जाता है participating preference share क्यों इसके अंदर एक specific special clause होता है उस clause पर focus करेंगे सब लोग उस clause में क्या लिखा होता है that participating preference shares will get additional 20% out of the residual profit after payment of preference dividend पूरी class का focus यहीं पर एकदम शांती से इस तरह का एक participating preference share दिखता है आपको यह participating preference share आपको आपको हाथ में दिखा है मैंने आपको कैसा दिखेगा हो participating preference share उसको देखे के लिखो के उस पर उपर लिखा होगा participating preference share उसके लिखा होगा उसकी face value कितनी है 100 का every year यह तो normal हो जाता लेकिन यह वाला तो कौन सा है पार्टिसिपेटिंग सार पार्टिसिपेटिंग मतलब क्या पार्टिसिपेटिंग मतलब आट पार्टिसिपेटिंग preference share will get an additional 20% out of the remaining profit after giving preference dividend मतलब हमारी कंपनी का profit interest दे दिया फिर net profit उसमें से preference dividend दे दिया फिर जो profit पूरा equity ले जाते थे उसका भी 80-20 करेंगे 80 देंगे equity को और 20 देंगे preference shareholder को आपको नहीं लगता अब preference shareholder शायद ज्यादा खुश होंगे और शायद अब वो प्रार्टना भी करेंगे कि company और grow हो क्यूं पहले तो वो नहीं करते थे क्यूं अरे पहले बस company का थोड़ा बात profit हो चलेगा हमको मिल जायए बस बागी company grow हो नहीं हो हमें फरक नहीं परता बट अब अगर हमने participating preference share issue कर दिये don't you feel the company would be more inclined the company would be more motivated towards all of its shareholders तो यहाँ पर कहीं अगर यह आपने दे दिया participating preference share अब कैसे होगा ध्यान से समझना इस third case को लेते हमने हमने जो भी third case दिखा था यह third case अगर यही third case होता participating preferences जो हमने example लिया वो वाला तो उसमें क्या होता सबसे पहले तो आपने pay कर दिया है interest पचासजार का फिर आपने pay कर दिया preference difference 60,000 का अब यह जो end में बचा ना 23,90,000 this would be divided between equity and preference किस ratio में 80% इनका 20% इनका so यहाँ पर यह जो 23,90,000 है इसका 2,39,000 into 2 कितना आ रहा है exactly 4,78,000 4,78,000 यह मिलेगा additional dividend preference shareholder को और equity shareholder का कितना बच गया इसका 23,90 का 80% कितना हो रहा है बच आवा 19,00,12,000 यह आ गया equity shareholder का dividend and this is known as participating preference share participating preference share के अंदर जो preference share है उनको सबसे पहले तो मिलता है fixed dividend और उसके आद में उनको additional right मिलता है कि जो residuary profit है उसमें भी आपको हक मिलेगा कि वहाँ पे भी आपको और benefit मिलेगा so preference shareholder का total dividend हो जाएगा 60,000 plus this 4,78,000 और यह preference shareholder में divide कर दिया चाहेगा and this is known as participating preference share this is known as participating preference share एकदम आराम से कोई बात नहीं 5-10% से थोड़ा सा concept समझा अभी तक वापिस में उसी concept पे हूँ participating preference share जिसका एक example मैंने आड रो किया पुरी क्लास का focus यहाँ पर रहगा तो समझेगा example रो किया participating preference share कौनसे share होते हैं अब मैं लिख के आपको समझाना थे रहा हूँ थोरी form में participating preference share are those preference shares participating preference shares are those preference shares which gets an additional right to participate in the surplus profit after payment of preference dividend के preference dividend को pay कर देते हैं उसके वाद में जो profit आया उसमें you get an additional right के उसमें भी थोड़ा आपको मिलेगा और बचावा equity के पास जाएगा this is known as participating preference share अब यह जो हमने example इधर लिया है इस example को यह अगर continue करता हूँ company का profit हुआ है मान लेता हूँ मैं 25 lakh रुपीज company का profit है 25 lakh रुपीज इसमें सबसे पहले मैं less करूँगा debenture का interest debenture interest मान लीजिए है 2 lakh रुपे एक दम example लेते वे जा रहे है 23 lakh less मान लो मैं कह रहा हूँ preference dividend preference dividend है मान लीजिए 3 lakh रुपे उपर वाले से डर लगता है क्या आपको 23 lakh माइनस 3 lakh करा है अपने भी डर लग रहा है उपर वाले से क्या बेश शरम हो चुक है क्या होता है 23 lakh 3 lakh क्या होता है अब देखो एक दमार आपसी यह हो गया आप उपर फॉर्मुले पर आता हूँ मैं उपर फॉर्मुले में क्या लिए उपर जो प्रिफरेंश में क्या लिखा है preference shareholder face value 100 preference dividend at 12% ठीक है सब यह हो गया यह तो अपने 12% overall का कर दिया होगा वो ठीक है preference प्रिफरेंश प्रिफरेंश में प्रिफरेंश एडिशनल 20% out of the residual profit after payment of preference dividend residual profit कितना चुका है 20 lakh यह देने के बाद में इसको आप कह सकते हो residual या फिर surplus यह after payment of preference dividend यह अब इसका होगा 80 20 कि इसका 80% और इसका 20% 80% यह जाएगा equity के पास यह जाएगा preference के पास तो यहाँ पे अगर हम बात करें total preference dividend का तो total preference dividend कितना हो जाएगा 4 lakh plus 3 lakh that is equal to 7 lakh now this type of preference share is known as participating preference share are you understanding so this type of preference share is known as participating preference share यह clear हुआ सबसे पहले चाल इसको आप क्या करेंगे pen down करेंगे पूरा का पूरा notebook के अंदर पहले notebook के अंदर पूरा का पूरा परिफेरेंट शेयरोडर में ही जाती है participating preference shares ऐसा जब आच company shares preference shares issue कर रही है तो company चाहे तो normal preference shares issue करेगी company यह इसू कर सकती है participating preference shares अगर वो normal preference share तो सिर्फ dividend लेके जाएंगे अगर वो participating preference share तो dividend के साथ में additional dividend भी लेके जाएंगे नई कुछ भी नहीं है company बस ये company के normal preferences issue करती तो कोई लेते ही नहीं है कोई खरीद ही नहीं रहा है इसलिए company participating issue कर देती है तो शायद लोग खरीद लें ये look out है yes please sir नई 80-20 मैंने example दिया है कोई 90 रेन कर सकता है कोई 75-25 कर सकता है ये सिर्फ एक example है जो मैंने दिया आपको समझाने के लिए surplus profit का preference विरेने देने काथ में जो पैसा बचा उसमें से एक share इनको दिया जाएग company को अगर reserve में रखना है न तो वो अलग चीज हो गई मानलो company के पास कैसा है यहाँ पे बचा 20 lakh रुपीस company को 20 lakh में से 20% 4 lakh तो preference share को देना है अब 16 lakh equity का बचा तो equity वाले decide करते हैं कि हमें क्या करना है या तो हम reserve company के पास ही रख सकते हैं या फिर अपना dividend ले सकते हैं तो reserve वाली चीज तो मैंने भी तक आपको पढ़ा ही नहीं है अभी मैं presume करके पढ़ा रहा हूं कि company पूरा का पूरा पैसा dividend के रूप में declare कर रहा है एक chapter आएगा आपका dividend का उसमें हम provision पढ़ेंगे कि company reserve भी रख सकती है तो अभी तो पर पूरा पैसा dividend के तूर पर anyways एक चीज समझेगा जब भी reserve रहता है वो reserve रहेगा equity shareholder के dividend में से क्यों end में बचेगा तो मिलेगा किसको equity को ना तो preference shareholder reserve रखेंगे क्यों समझ में आ रहा है क्या रहा हूं company reverend मैं भही कह रहा हूं preference different mandatory होता है अगर company को profit हुआ ना तो preference different देना तो mandatory है equity shareholder का different is optional company के पस देना है नहीं देना है तो यह सारी चीज़ है different के chapter में आएगे अभी तो हम share capital पे है mandatory है बिल्कुल आप समझो preference different mandatory है तो surplus तक आना mandatory हो गया surplus तक आया गया उसका 20% preference shareholder को देना mandatory है अब यह बच्चे 80 का आपको जो करना है करो वो आप उस chapter में पढ़ेंगे different के ऐसा यह legible है के नहीं है यारों एक काम करो example ही तो खास लिखना है यह भी लिखना है preference shareholder का voting right नहीं होते है मैं वही कह रहा हूँ वो आएगा तो अभी आप मान के चलो कि preference shareholder का voting right नहीं मिलते है sorry नहीं वो पेंड़ाओ नहीं करना है वो सिर्फ आपको समझाना चाहरा था मैं कि किस सरसे concept होता है वो आपको सबको पता है श्ष्ट वो आपको पता है और यह फंग चान रहा सक्य रहा ज़कता फिरा फेटेर नहीं है झाल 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 खिश्ञ जाल अब मुझे एसा लगता है हो चुका है आए क्या करते हो आप क्या करते हैं मैं सही कह रहा हूँ एक और में आपको आपको वहां बिठा हूँ इसाइचिए सब लोग आप दुनों बहुत ज़ादा बाते करते हो और आपके पीछे मासूम लोग बैटते हैं सब डिस्टरब होते हैं चलिए सबसे पहले आपने participating preference share क्या होता है लिखा होगा और उसके आद में example लिखा होगा अगर किसी वेक्ती ने topic की heading दी example उपर वाले से डरो यारो यारो जालो शालो शाली मूव फोवड शाली है अब मेरी बात को ध्यान से समझेंगे यह हो गया participating preference share का पूरा का पूरा का पूरा concept एकदम ध्यान से अब असली topic आ रहा है तो पूरी क्लास का focus यहां पे अब आ रहा है एकदम खतरनाक topic जिसका छूड़ गया मैं क्लास के बात में लिखो को ज्यादा अच्छा रहेगा ना कोई गुस्से की बात ही एकदम आराम से क्लास के पैंडम करेंगे थोड़ा बत कुछ मिस हो गया तो अभी यहां पर आएंगे में कंसेप में अब आ रहा हूं जो मैं पढ़ाना आपको चाहता हूं तो पूरी क्लास का focus यहां पे participating preference share सर अब तो आगय है हमको समझ में आगया participating preference share refers to those preference share दो आगय है do you all agree with it जो लिखा है उस पे किसी कोई आपती नहीं है ये चीज़ दिमाग में बैट रही है participating preference share refers to those preference shares which gets an additional right to participate in the surplus profit after payment of preference dividend मतलब जो residuary profit में जिसको right मिला वो हता है participating preference share जैसी मैंने concept पढ़ाया यहां से एक व्यक्ति आया एक दम ध्यान से यहां से एक व्यक्ति आया इस व्यक्ति का कहना था sir ये जो participating preference share आपने पढ़ाया ना concept that a person or shareholder will get right in the additional surplus profit sir ये तो अब तो equity share बन गए sir ये तो अब equity share बन गए है तो मैंने का equity share कैसे बन गए है ये कैसे equity share बन गए है ये तो preference share ये ना सिर्फ उनको surplus में right दिया है ये बोला नाई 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 जिसको भी final surplus मिलता है वो क्या होता है owner वो था equity share holder तो इनको final surplus मिलता है 20% का अब जो overall company को profit होगा आप क्या पढ़ाते हो हमको आप ये पढ़ाते हो equity share order like owners equity share order like owners why do you say like owner वो company के owner तो होते नहीं है उनको सिर्फ ये पूरा final profit मिलता है इसी रहे तो उनको owner बोलते हैं कि जो भी profit होग वो उनको मिलेगा वही प्रार्तना करते हैं company का profit हो अरे अब तो प्रार्तना करने के line में दो लोग और आ गए न अब ये preference share holder भी आके खड़े हो गए क्योंकि वो लोग भी तो चाहते हैं कि क्या हो company को profit हो क्योंकि company का residual profit अब इनको भी तो मिल रहा है ये लोग क्या बन गए equity shareholder यहाँ पर दूसरा व्यक्ति आया बोले क्या बेफकूफ हो क्या आप उसने बोला अरे ये हैं तो कौन ये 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 preference shareholder ही है इनको ध्यान से देखो ये preference shareholder ही है सिर्फ इतने difficult word क्यों आते हैं सिर्फ additional right इनको मिला है अरे इनको अब ध्यान से देखो ये कौन है ये है तो preference shareholder ही है इनको सिर्फ मिला additional right ये हैं तो हमारे preference shareholder ही है इनको सिर्फ additional right मिला है ये मैं उनको समझा समझा के ठक गया लेकिन वो मानी नहीं रहे मैंने बहुत समझा है कि ये preference shareholder ही सिर्फ additional right है बोले नहीं residual मतला BQD shareholder इनको समझाने का कोई फायदा नहीं है फिर आया central government यहाँ पे Central government को लाना पड़ा एक proviso to section 43 section 43 सर मैं आपको ये जो chapter पड़ा रहा हूँ मैं आपको जो module का जो chapter पड़ा रहा हूँ इसका bear act में reference वाला chapter कौन सा है chapter number 4 of companies act 2013 chapter 4 कौन से section से कौन से section तक है 43 से 72 कोई section याद नहीं करने जिसको नहीं याद आ रहा है मैं उससे ज़्यादा खुश हूँ जिसको याद आ रहे हैं बस ठीक है कोई बात नहीं section 43 section 72 section 43 के अंदर proviso लाना पड़ा central government को तब central government ने यहाँ पे क्या लिखा इस proviso के अंदर लिखा concept लाए एकदम ध्यान से deemed preference share का central government लाया proviso 2 section 43 proviso 2 section 43 में central government ने concept लाया deemed preference share deemed preference share का concept लाया गया sir what do you mean by the word deemed deemed का मतलब ऐसा मान लिया जाएगा deemed का मतलब होता है होगा या नहीं होगा छोड़ो ऐसा मान लिया जाएगा जब जब आज तक मार्केट में इस प्रकार की लड़ाई हुई कि कोई कुछ के रहा है कोई कुछ के रहा है तब आता है central government और deemed करके बोल दिया जाता है कि तुम्हें जो समझना है समझो ये होगा deemed ऐसा मान लिया जाएगा जो मैं बोल रहा हूँ deemed का मतलब समझ रहा है deemed मतलब ऐसा मान लिया जाएगा एक दम ध्यान से मैंने आप से बात की मेरे school की न नहीं की बात अरे यारो मेरे जीवन शैली क्या हो गए छोड़ो आज तो पढ़ाई हो गए आज की मेरी जीवन शैली में कैसा रहा है कि we are two brothers एक मैं कुछ लोग रिलाक्स हो गए बस आज का लेक्स एई ध्यान दो यहाँ पर एक हूँ मैं शुबम एक है मेरे बड़वहिया बड़वहिया उनका नाम है हर्शिद वो मुझसे दो साल बढ़े बस एकदम आराम से वो मुझसे सिर्फ दो साल बढ़े हैं तो मान लो जब मैं आता हूँ 10th में वो आते हैं 12th में और I'm from Rajasthan, Rajasthan में स्कूलिंग सिस्टम कैसा जता है मतलब 12th तक स्कूल है कोई डिफरेंस ही महराश्ट में आला कि मावल बना रखा 11-12th का 11-12th को कॉलेज पता है कि हमारे कोश निए 11-12th स्कूल ही है बस वो नेकर पहनना बंद हो जाता है बागी सेम है स्कूल है कि मापको युनिफर्म में जाना है सेम रूल है कोई तकलीफ नहीं तो आपका 11-12th तो अपना क्या स्कूल में गा लगी रुबाप क्यों? बड़ बगया ना तो अपन जहां पे जा रहे हैं वहां पे दो साल पहली बड़ बगया ने मचाया है ना तो एक नाम चलता है और मेरे बड़ बगया मतला समझो के मैं तो कुछ होई नहीं मैं तो सीधा हूँ एक दम आपके सामें मतलो मैं तो पूरा सिंपलेस्ट हूँ और मेरे बड़ बगया तो आपको मतला दिवाने हो जाओग अगर आपको उनके किस से बढ़ा दिये तो चलो अब यहां पर बात करते हैं तो कैसा होता था मेरे साथ में मैं जब भी किसी क्लास में जाता था ना आई वोज डीम्ट टूबी नलायक मतलब मैंने कुछ नहीं किया मैं पहले दिन आया हूँ शुभम सुकलेचा सुकलेचा हर्षे सुकलेचा का भाई चल उदर बैठ मैं का मैं आया है मैं बुक लेकर आया है मैं बैग लेकर आया है मैं सब पे नया स्टिकर कवर वर सब लगा किया डेव ने मेरा क्यों आगे बैठ क्यों आगे क्यों बैठ फिर कुछ सालों में मुझे realized हुआ ये मेरे भाईया की छवी है जिसको मैं आगे लेके बढ़ रहा हूँ so I was always deemed to be nalayak wherein I was not यार मैं नहीं है मैं सीधा अदमी था यार तो मैं सीधा अदमी था बट उन्होंने इस तरह से I was deemed to be nalayak deemed मतलब आप वैसे हो ना हो आपको वैसा मान लिया चाहेगा और वहाँ पे Central Government came up with a proviso to section 43 that proviso said that proviso said if at all if at all any preferential gets additional right to participate that preferential gets an additional right to participate in the surplus profit that preferential gets an additional right to participate in the surplus profit और surplus in case of winding up also इन्होंने कह दिया अब अभी तक तो हमसे profit में surplus की बात कर रहे थे participating preference shares को आप चाहे तो winding up पे भी surplus होता है ना अपने winding up के अंदर क्या पढ़ा है जब winding up होती है company की तो company का line लगती है सबसे पहले कौन preferential creditor preferential creditor क्या होता है आप पढ़ेंगे धीरे धीरे preferential creditor और सरकार ने क्या खेल लिया पहले line कैसे हुआ करती थी वापिस वो concept में वापिस इतर आएंगे पहले line कैसे लगती थी secured creditor सबसारे secured creditor अपना पैसा लेते थे उसके बाद में unsecured creditor उसके बाद में preference share उसके आद में equity share अरे debenture अगर secured है तो secured creditor में आते थे debenture अगर unsecured है तो unsecured creditor में आते थे ऐसा ये चार लोगे line थी अरे कभी फिर क्या हुआ government को लगा अगर आपको government को tax पी करना है government को tax पी करना है बाकी है तो वो unsecured में आ रहे थे है ना तो government एक नया section लेकर आरे बेशर्मी एक section लेकर आए by the name of preferential creditor कि ये कुछ category of लोगों को preferential creditor बनाया जाएगा और उनको सबसे पहले खड़ा किया जाएगा और उसमें सबसे पहला point लिख दिया any taxes due to government अब जब winding up होता है तो सबसे पहले आगे-ागे खड़ा होगा government कि पहले हमारा जो उधार है वो दे दो और उसके बाद में आएगा secure और उसके बाद में आएगा secure ये law आच का और बुरा ना लगे किसी को कि तो government क्या कर रही है तो उन्होंने उस preferential creditor में एक और point एड किया कि हमारे company के जो worker है न worker का पैसा भी preferential creditor तागि selfish motive नहीं लगना थी तो वहाँ पे preferential creditor एक list आगी अब accounts के अंदर भी पढ़ेंगे ये liquidation के chapter में preferential creditor की एक list आगी कि ये होते हैं हमारे preferential creditor सबसे पहले वो लोग पैसा लेंगे फिर secured फिर unsecured फिर preference shareholder और उसके बाद में equity shareholder that is how people function ठीक है अब यहाँ पे generally क्या होता है सब का तो fixed payment है preference का भी fix होता है और equity को बचा हुआ सब मिल जाता है लेकिन अगर company बनाना issue करना चाहती है participating preference shares तो वहाँ पे क्या होगा ये winding up पे पैसा मिल रहा है मिल रहा है preference share का जितना capital का पैसा है वो तो मिल जाएगा उसके आद में जितना भी पैसा बचा जो जनरली equity share order ले जाते थे अब वो भी divide होगा in the given ratio say example 80-20 20 preference को और 80 equity को so participating preference share every year तो profit के अंदर surplus में participate करेंगे और winding up में भी वो surplus में participate करेंगे and hence यहाँ पे क्या कह दिया एकदम आराम से any preference share which gets additional right to participate in the surplus profit or surplus in case of winding up इसके आगे क्या लिखा ध्यान से institute ने section central government section 43 के प्रुविजों के अंदर लिखा any preference share which gets additional right to participate in the surplus profit or surplus in case of winding up shall be deemed to be preference share capital only यह जैसे ही section आया उसके बाद में इस व्यक्ती के मूँ पे लग गया ताला अब यह कुछ नहीं बोल सकता और यह पहले बोल रहा था ना अरे यह तो equity share हो गए है लेकिन अब क्या law ने कह दिया equity share हो गए हो गए लेकिन ते शल deemed to be preference share capital deemed to be के बाद किसी की कुछ नहीं चलती भाई यह ऐसा ही मान लिया जाएगा तो भली आपको लोग रहा surplus में तो equity होना चाहिए लेकिन section आ गया deemed to be preference share capital और उस section के आने के बाद में story खतम किसी को equity लगता है तो equity लगने दो preference लगने दो it shall deemed to be what preference share capital are you understanding what I am trying to say so this is the proviso to section number 43 the proviso talks about deemed preference capital understanding तो participating है तो भी आप preference share capital ही है एकदम शांती से यह आपको pen down करने का मौका दूँगा उसके पहले हम लोग आते है notes पे notes पे आजएगे सब लो एकदम शांत मन से बिना घबरा है यह bare act से directly copy paste हुआ है bare act मतलब बहुत खतरनाक language तो एकदम शांती से इसे पढ़ने की कोशिश करेंगे when share capital be deemed to be preference capital यहाँ प्रूपों तूरा है यहाँ बेट थाएब बहुत लो ऑने की कोशल पत्रीदत है बहुत करेंगे प्रूश दुट करेंगे तो नहाँ है जहाँ है यहाँ है झाल अन्यक्तों इस कोशल झाल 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 प्रेफरेंशिल राइट ये जहाँ पे भी लिखा है ना उसका मतलब कहा पता है? ये जाल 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 झाल अब easy हो गया, तो हर आदमी करता है return filing 500-500 रुपे में, कोई भी कर लेता है, become graduate बैट के return file करवा रहे हैं आपके, क्यों? अब वो easy हो गया, तो जब तक काम difficult है, तब तक उसकी इज्ज़त है, तो एकदम शानती से, चलो, yeah, yes please sir. एकदम शानती से, आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, बस यहां से यहां तक readie करना है, पहले यहां से यहां तक, first clause, first clause पूरा दिमाग में बैड़ गया है, तो second clause तो कुछ भी नहीं है, second clause करता है, winding up पे भी उसको surplus में share मिलेगा, बस. वहां, बस. तोड़ा तोड़ा समझ में आ रहा है एकदम आराम से किसी को भी यह नहीं सोचना है कि सरी तो बहुत ही हम स्लो चल रहे हैं जितने चैप्टर्स फर्स्ट वन मंथ में हम कवर करेंगे उसके तीन गुना चैप्टर आपके नेक्स वन मंथ में हो जाएंगे इसका मतलब यह नहीं कि मैं भगाता हूं उसके बाद में भगाने की जिरुवत ही नहीं पड़ी फर्स्ट वन में बहुत स्लो जाते हैं तो बहुत स्लो जाके कि अपकी अंडस्टैनिंग डेवलप हो एक बार आपका इंटरेस्ट आगे आपका इंटर्पेटेशन सही है तो ब अब भी आपको यह 50-60% समझ में आ रहा है तो अब नोट्स के लेफ्टन साइट नोट्स में जगए इसके लेफ्टन साइट पे वो लिखना है नोट्स में आपको और फिर घर जाने के बाद आज वापस आपको यह पूरा घर पर रीड करने की कोशिश करनी है बिल्कुल ठ इसके अंदर स्टेप वन स्टेप टू और फिर आया स्टेप त्री एकदम शांती से यह पूरा आपको लिखना है सबसे पहले आप लिखेंगे बीचो बीच पार्टिसिपेटिंग प्रिफरेंस यह स्टेप वन एक व्यक्ति बोल रहा है स्टेप इकुटि शेरोंडर के एक सट्प के लिखारा रहा है कि एक अपरूस तरह से आपको पन डाउन करना है जो स्टेप टू है ना उसके लिए एक बार सब्सक्राइब करना है समझ गया एक बार स्टेप टू के लिए मैं थोड़ा सा एक बर जूम-इन कर रहा हूं स्टेप टू आप थोड़ा बात लिख लिए उसके लिए जगे रख ले ना आपी ताकि आप यह कम से कम प्रॉपरली चल्ड़ यह झाल एक लिए बाव एक बखाने हैं ने सब्सक्राइब था रख छूम एक लिए बात अन्ठाकियो करा आपक है लोग्योग है आपक है लिए लोगे लिए लिए प्लेटले की लिए में जातूने हैं झाल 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 झाल